नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि रोजुशन टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, रोजुशन टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और रोजुशन टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफे प्योग शरीर में कोलेस्टरॉल की मात्रा को कम करने के लिए किया जाता है, रोजुशन टैबलेट शरीर में बैड कोलेस्टरॉल के लेवल को कम करती है, और शरीर में गुड कोलेस्टरॉल के लेवल को बढ़ाती है, बैड कोलेस्टरॉल को लेवल को बढ़ाती है, बैड क को HDL या High Density Lipoprotein कोलेस्टरॉल भी कहते हैं. इसके अलावा रोजुशन टैबलेट चाइगलिसराइट्स के लेवल को भी कम करती है. Triglycerides Fet की ही एक टाइप है, जो बलड में पाई जाती है. शरीर में कोलेस्टरॉल का लेवल अधिक होने पर शरीर की नसों में धीरे धीरे कोलेस्टरॉल जमा होने लगता है, जिसकी वज़ा से नसों में बलड का सर्कुलेशन कम होने की वज़ा से दिल का दौरा पढ़ने का और लखवा लगने का जोखिम अधिक हो जाता है यदि आप अपने शरीर के कोलेस्ट्रॉल के लेवल को अच्छी तरह से कम करना चाहते हैं तो आपको रोजुशन टैबलेट को लेने के साथ साथ कम कोलेस्ट्रॉल वाली डाइट लेनी चाहिए और घीव ज्यादा तेल से बने भोजन को खाने से बचना चाहिए इसके अलावा रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में रोजुशन टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन 2% से भी कम व्यक्तियों में रोजुशन टैबलेट की वज़ह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं जैसे सिर्दर्ध होना, बधजमी होना, शरीर में कमजोरी वधकान होना, नाक से खून आना, पेट से गैस निकलना, कब्ज होना और कुछ व्यक्तियों में दस्थ होने की समस्या भी हो सकती है रोजुशन टैबलेट की वज़ह से ब्लड शुगर लेवल अधिक हो सकता है, कुछ व्यक्तियों में रोजुशन टैबलेट की वज़ह से लिवर डैमेज भी हो सकता है इसके अलावा रोजूशन टैबलेट की वज़ा से शरीर की मासपेशियों में दर्द, जोडों में दर्द और कमर में दर्द आधी साइड इफेक्ट्स भी रोजूशन टैबलेट की वज़ा से हो सकते हैं। अगर आपको रोजुशन टैबलेट को लेने के बाद शरीर की मास्पेशियों या जोडों में बहुत तेज दर्ध होता है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए, क्योंकि ये लक्षन रैब्डोमायोलिसिस के भी हो सकते हैं. रैब्डोमायोलिसिस एक ऐसी कंडीशन है, जिसमें मास्पेशियों के टिश्यू डैमेज हो जाते हैं. मासपेशियों के टिश्यू डैमेज होने की वज़ से मासपेशियों से मायोगलोबिन नाम का एक प्रोटीन निकलता है जो बलड में मिल जाता है जिसकी वज़ से किड्नी भी डैमेज हो सकती है वैसे रैप्डो मायोलिसिस होने की संभावना बहुत ही कम होती है लेकिन कुछ व्यक्तियों में रोजुशन टैबलेट की वजह से रैप्डोमायोलिसिस भी हो सकता है। अब हम डिसकस करेंगे कि रोजुशन टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। रोजुशन टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। रोजुशन टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको रोजुशन टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि रोजुशन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। लिवर की कोई बीमारी होने पर रोजुशन टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। सेग्मेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए रोजुशन टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।